ऑडियो दो, पुस्तक स्वाध्याय में प्रमाद न करें। लेखक वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी। शीर्षक, उत्तम पुस्तकें जागृत देवता हैं। ज्ञान की वृद्धि के लिए, ज्ञान उपासना के लिए पुस्तकों का अध्ययन एक महत्वपूर्ण आधार है। मानव जाति द्वारा संचित समस्त ज्ञान पुस्तकों में संचित है। खासकर जब से लिखने और छापने का प्रचार हुआ, तब से तो मानव द्वारा उपलब्ध ज्ञान लिपिबद्ध करके संचित किया जाने लगा। इसलिए उत्तम पुस्तकों का अध्ययन करना ज्ञान प्राप्ति के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। अच्छी पुस्तकें एक विकसित मस्तिष्क का ग्राफ होती हैं। मिल्टन ने कहा है, अच्छी पुस्तक एक महान आत्मा का जीवन रक्त है, क्योंकि उसमें उसके जीवन का विचार सार सन्निहित होता है। व्यक्ति मर जाते हैं, लेकिन ग्रंथों में उनकी आत्मा का निवास होता है। ग्रंथ सजीव होते हैं, इसलिए लिंटन ने कहा है, ग्रंथों में आत्मा होती है, सदग्रंथों का कभी नाश नहीं होता। विकासशील जीवन के लिए पुस्तकों का साथ होना आवश्यक है, अनिवार्य है, क्योंकि पुस्तकों में उसे जीवन का मार्गदर्शक प्रकाश स्रोत मिलता है। वस्तुतः संसार के भीषण सागर में डूबते उतराते मनुष्य के लिए पुस्तकें उस प्रकाश स्तंभ की तरह सहायक होती हैं, जैसे समुद्र में चलने वाले जहाजों को मार्ग दिखाने वाले प्रकाश ग्रह। सिसरो ने कहा है, ग्रंथ रहित कमरा आत्मा रहित देह के समान है। तात्पर्य यह है कि उत्तम पुस्तकें नहीं होने से मनुष्य ज्ञान से वंचित रह जाता है और ज्ञान रहित जीवन मुर्दे के समान व्यर्थ होता है। जो व्यक्ति दिन रात अच्छी पुस्तकों का संपर्क प्राप्त करते हैं, उनमें मानवीय चेतना ज्ञान प्रकाश से दीप्त होकर जगमगा उठती है। ज्ञान का अभाव भी एक तरह की मृत्यु है। उत्तम पुस्तकों में उत्तम विचार होते हैं। उत्तम विचार, उदात्त भावनाएँ, भव्य कल्पनाएँ जहाँ हैं वहीं स्वर्ग है। लोकमान्य तिलक ने कहा है, मैं नरक में भी उत्तम पुस्तकों का स्वागत करूँगा, क्योंकि इनमें वह शक्ति है कि जहाँ ये रहेंगी वहाँ अपने आप ही स्वर्ग बन जाएगा। स्वर्ग का दृश्य अस्तित्व कहीं नहीं है। मनुष्य की उत्कृष्ट मनोस्थिति तो उत्तम विचारों का फल है, वही स्वर्ग है। उत्तम पुस्तकों का सानिध्य मनुष्य की बुद्धि को जहाँ भी मिलता है, वहीं उसे स्वर्गीय अनुभूति होने लगती है। सच्चे, निस्वार्थी, आत्मीय मित्र मिलना कठिन है। हमसे बहुतों को इस संबंध में निराश ही होना पड़ता है, लेकिन अच्छी पुस्तकें सहज ही हमारे सच्ची मित्र बन जाती हैं। वे हमें सही रास्ता दिखाती हैं, जीवन पथ पर आगे बढ़ाने में हमारा साथ देती हैं। महात्मा गांधी ने कहा है, अच्छी पुस्तकें पास होने पर हमें भले मित्रों की कमी नहीं खटकती, वरन मैं जितना पुस्तकों का अध्ययन करता हूँ उतनी ही ये मुझे उपयोगी मित्र मालूम होती हैं।
मानव जीवन संसार का ज्ञान असंख्य अनेकताओं से भरा पड़ा है। मनुष्य का एक अपना मानस ही इतने अधिक विचारों से भरा रहता है कि क्षण क्षण नई लहरें उत्पन्न होती रहती हैं। इन अनेकताओं का परिणाम होता है मनुष्य के अंतर्बाह्य जीवन में अनेकों संघर्ष। विचार संग्राम में पुस्तकें ही मनुष्य के लिए प्रभावशाली शस्त्र सिद्ध होती हैं। एक व्यक्ति का ज्ञान सीमित एकांगी हो सकता है, लेकिन उत्तम पुस्तकों के स्वाध्याय से मनुष्य अपने आप का सही सही समाधान ढूंढ सकता है। खासकर विचारों के संघर्ष में उत्तम पुस्तकें ही सहायक सिद्ध होती हैं। पुस्तकें मन को एकाग्र और संयमित करने का सबसे सरल साधन है। अध्ययन करते करते मनुष्य जीवन में समाधि अवस्था को प्राप्त कर सकता है। एक बार लोकमान्य तिलक का ऑपरेशन होना था। इसके लिए उन्हें क्लोरोफॉर्म सुंघा कर बेहोश करना था, लेकिन इसके लिए उन्होंने डॉक्टर को मना कर दिया और कहा, मुझे एक गीता की पुस्तक ला दो, मैं उसे पढ़ता रहूँगा और आप ऑपरेशन कर लेना। पुस्तक लाई गई। लोकमान्य उसके अध्ययन में ऐसे लीन हुए कि डॉक्टरों ने ऑपरेशन किया, तब तक वे तनिक हिले भी नहीं और न कोई दुखी अनुभव किया। पुस्तकों के अध्ययन में ऐसी तल्लीनता प्राप्त जाती है जो लंबी योग साधनाओं से भी प्राप्त नहीं होती। पुस्तकों के अध्ययन के समय मनुष्य की गति एक सूक्ष्म विचार लोक में होने लगती है। दृश्य जगत, शरीर, यहाँ के कई व्यापार हो हुल्लड़ भी मनुष्य उस समय भूल जाता है। सूक्ष्म विचार लोक में भ्रमण करने का यह अनिर्वचनीय आनंद योगियों की समाधि अवस्था के आनंद जैसा ही होता है। इस स्थिति में मनुष्य दृश्य जगत से उठकर अदृश्य संसार में सूक्ष्म लोक में विचरण करने लगता है और वहाँ कई दिव्य चेतन विचारों का मानसिक स्पर्श प्राप्त करता है। यह ठीक उसी तरह है जैसे योगी दिव्य चेतना का सानिध्य प्राप्त करता है ध्यान अवस्था में। पुस्तकों का अध्ययन ऐसी साधना है जिससे मनुष्य अपने अंतर्बाह्य जीवन का पर्याप्त विकास कर सकता है। मनोविकारों से परेशान, दुखी, चिंतित मनुष्य के लिए उसके दुख दर्द के समय उत्तम पुस्तकें अमृत हैं, जिनका सानिध्य प्राप्त कर उस समय वह अपना दुख दर्द, क्लेश सब कुछ भूल जाता है। अच्छी पुस्तकें मनुष्य को धैर्य, शांति, सांत्वना प्रदान करती हैं। किसी ने कहा है, सरस पुस्तकों से रोग पीड़ित व्यक्ति को बड़ी शांति मिलती है। जैसे स्नेहमयी जननी की मीठी मीठी थपकियाँ बच्चों को मीठी नींद में सुला देती हैं, वैसे ही मन या शरीर की पीड़ा को शांत करने के लिए उत्तम पुस्तकों का अवलंबन लेना सुखकर होता है। उत्तम पुस्तकें आदर्श ग्रंथ बहुत बड़ी संपत्ति हैं।
अपनी संतति के लिए उत्तराधिकार में छोड़ने के लिए सर्वोपरि मूल्यवान वस्तु है संसार में। जो अभिभावक अपनी संतान के लिए धन, वस्त्र, सुख, आमोद प्रमोद के साधन न छोड़कर उत्तम पुस्तकों का संग्रह छोड़ जाते हैं, वे बहुत बड़ी संपत्ति छोड़ते हैं। क्योंकि उत्तम ग्रंथों का अध्ययन करके मनुष्य, ऋषि, देवता, महात्मा बन सकता है। जिन परिवारों में ज्ञानार्जन का क्रम पीढ़ियों से चलता रहता है, उनमें से पंडित, ज्ञानी, विद्वान अवश्य निकल कर आते हैं। जहाँ पुस्तकें होती हैं, वहाँ मनोदेवता निवास करते हैं। वह स्थान मंदिर है, जहाँ पुस्तकों के रूप में मूक किंतु ज्ञान के देवता निवास करते हैं। वे माता पिता धन्य हैं जो अपनी संतान के लिए उत्तम पुस्तकों का एक संग्रह छोड़ जाते हैं। क्योंकि धन संपत्ति, साधन सामग्रियाँ तो एक दिन नष्ट होकर मनुष्य को अपने भार से डुबो भी सकती हैं, किंतु उत्तम पुस्तकों के सहारे मनुष्य भवसागर की भयंकर लहरों में भी सरलता से तैरकर उसे पार कर सकता है। जीवन में अन्य सामग्री की तरह हमें उत्तम पुस्तकों का संग्रह करना चाहिए। जीवन के विभिन्न अंगों पर प्रकाश डालने वाले विविध विषयों के उत्तम ग्रंथ खरीदने के लिए खर्च के बजट में सुविधानुसार आवश्यक राशि रखनी चाहिए। कपड़े, भोजन, मकान की तरह ही हमें पुस्तकों के लिए भी आवश्यक खर्चे की तरफ़ ध्यान रखना चाहिए। स्मरण रखिए, उत्तम पुस्तकों के लिए खर्च किया जाने वाला पैसा उसी प्रकार व्यर्थ नहीं जाता जिस तरह अंधेरे बियावान जंगल में प्रकाश के लिए खर्च किया जाने वाला धन। एक बात और ध्यान में रखनी चाहिए, वह यह है कि पुस्तकें कमरे को सजाने के लिए अथवा प्रदर्शनी लगाने के लिए न खरीदी जाएँ, वरन उनका नियमित अध्ययन जीवन के अन्य कार्यक्रमों की तरह ही आवश्यक अंग बना लेना चाहिए। उनसे अधिकाधिक लोगों को ज्ञान मिले, इसके लिए अध्ययन की प्रेरणा सुविधा जुटाते रहना चाहिए। पुस्तकों की उपयोगिता अध्ययन से ही है, अन्यथा वे कीड़ों का भोजन बनने के सिवाय कुछ नहीं रहती। नई पुस्तकें खरीदना, उनका अध्ययन करना, उनको अधिकाधिक उपयोग में लाना ही पुस्तकों की सच्ची कदर करना है। स्मरण रखिए, पुस्तकें जागृत देवता हैं। उनके अध्ययन, मनन, चिंतन के द्वारा पूजा करने पर तत्काल ही वरदान पाया जा सकता है। हमें नियमित रूप से सदग्रंथों का अवलोकन करना चाहिए। उत्तम पुस्तकों का स्वाध्याय जीवन का आवश्यक कर्तव्य बना लेना चाहिए। शीर्षक, सत साहित्य से शक्ति और समुन्नति। वर्तमान अवस्था से ऊँचे उठकर समुन्नत बनने की, शक्तिशाली बनने की भावना एक आध्यात्मिक तथ्य है। उत्थान ही जीवात्मा का मूलभूत उद्देश्य है। इसी की पूर्ति में लोग लगे भी रहते हैं। यह एक दूसरी बात है कि वास्तविक प्रगति का सच्चा स्वरूप हम न समझ पाएँ, किंतु आगे बढ़ने, उन्नत होने की आकांक्षा सभी में होती है। विचारकों का कथन है कि इस संसार में निर्बल प्राणियों के लिए कोई स्थान नहीं है। प्रकृति के सारे आघात भी निर्बलों पर ही होते हैं। संसार के संघर्ष में योग्य व्यक्ति साहसी और सूरमा ही ठहर सकते हैं। जीवन के लिए शक्ति अवश्य चाहिए। शास्त्रकार का कथन है, या विभर्ति जगत सर्वम ईश्वरेच्छा ही अलौकिकी, सैव धर्मो हि सुभगे नहीं कश्चन संशय। योग्यतावच्छिन्न धर्मिणः शक्तिरेव धर्मः। इस संसार को परमात्मा ने अपनी अलौकिक शक्ति से धारण किया है। मनुष्य के लिए भी अपनी योग्यता बढ़ाकर शक्ति संपन्न होना यही सबसे बड़ा धर्म है। शक्ति उस साधन को कहते हैं जिससे विजय मिलती है। यों धन, जन, पशु आदि का होना भी लौकिक दृष्टि से शक्तिमान होने का सबूत है। शारीरिक बल को भी मनुष्य की योग्यता मानते हैं। किंतु यह देख चुके हैं कि समुन्नति के मार्ग में धन जन का न होना अवरोधक नहीं है। गौतम बुद्ध जब शक्तिमान बन सके, जब उन्होंने लौकिक शक्तियों का परित्याग कर दिया। करोड़ों धनी सत्तावानों की तुलना में उनकी महत्ता सर्वश्रेष्ठ घोषित हुई। उस समय के सम्राट अशोक तक ने उनके समक्ष अपने घुटने टेके थे। गांधी जी शरीर से बड़े दुबले पतले और निर्बल थे। कुल छियानवे पौंड वज़न के गांधी जी ने उस ब्रिटिश साम्राज्य को परास्त कर दिखाया, जिसके शासन में कभी सूर्यास्त नहीं होता था। अतः धन की शक्ति, जन और शारीरिक शक्तियाँ अल्प हैं, अपूर्ण हैं। इनको शक्तिशाली कहलाने का गौरव कभी भी नहीं मिल सकता। संसार की सर्वश्रेष्ठ शक्ति का नाम है विचार। जैसे हमारे विचार होते हैं, वैसी ही हमारी शारीरिक स्थिति होती है। आंतरिक स्थिति का निर्माण भी विचारों के ही अनुरूप होता है। गुण, कर्म और स्वभाव की त्रिवेणी में भी विचारों का यही जल बहता है। कोई व्यक्ति चाहे कि हमारी स्थिति इसके विपरीत हो तो यह असंभव है। निश्चयात्मक विचारों से ही निर्माण शक्ति का विकास होता है। स्वस्थ बनने का विचार न उठे तो व्यायाम करने, मालिश करने और पुष्टिकारक आहार जुटाने का कष्ट साध्य श्रम और समय साध्य कर्म मनुष्य क्यों करें? सत्याग्रह के दृढ़ विचारों से प्रभावित होकर ही महात्मा गांधी स्वतंत्रता आंदोलन में कूदे थे। विचारों की आवश्यकता पर ही संपूर्ण राष्ट्र ने उनके इस महान कार्य में हाथ बटाया था। विचारों का बल निसंदेह बहुत बढ़ चढ़कर है। दार्शनिक एमरसन का कथन है, आध्यात्मिक शक्ति भौतिक शक्तियों से बड़ी है। विचार ही संसार पर शासन करते हैं। अच्छे विचारों का परिणाम भी श्रेष्ठतर होता है। भविष्य का निर्माण भी विचारों के अनुरूप ही होता है। विचार ही शक्ति का स्रोत है। इस बात को संसार के सभी मनीषियों ने स्वीकार किया है। किसी भी उच्च साधना की सफलता के लिए विचारों की आवश्यकता प्रमुख है। विचार संचालन करते हैं, इसलिए वे श्रेष्ठ हैं। इस बात से इनकार करने का कोई कारण भी खोज में नहीं आया। विचारों की शक्ति अलौकिक है, यह निर्विवाद सत्य है। किंतु यह नहीं भूलना चाहिए कि व्यक्ति के पतन का कारण भी उसके विचार ही होते हैं। हीन विचारों के कारण मनुष्य दुष्कर्म करता है, शक्ति का अपव्यय करता है, जिसकी उसकी योग्यता फीकी पड़ जाती है। अतः उत्थान के लिए शक्तिशाली विचार चाहिए, ऊर्ध्वगामी विचार चाहिए।
विचार की योग्यता मनुष्य में साहित्य के द्वारा आती है। साहित्य में वह शक्ति होती है कि समाज की रूपरेखा बदलने में उनका महत्व सर्वोपरि है। यह कथन असत्य नहीं कि साहित्य ही समाज का दर्पण है। अर्थात किसी भी समाज की शक्ति और योग्यता की परख उसके साहित्य से होती है। विचारों को ऊँचा उठाने वाला साहित्य यदि उपलब्ध हो सके तो आत्मोन्नति का प्रथम प्रयास सफल ही समझना है। साहित्य का अर्थ यहाँ उस साहित्य से है जिससे मनुष्य का चरित्र ऊँचा उठ सके और उसमें उच्च नैतिक सद्गुणों का समावेश हो। जीवन निर्माण के लिए ऐसे साहित्य की आवश्यकता होती है जो हमारी भावनाओं को ऊँचा उठाने की क्षमता रखता हो। स्कूली किताबें, नाटक, भजन या धर्म की लकीर पीटने वाली पुस्तकें ही इसके लिए पर्याप्त नहीं हैं। एक ऐसे साहित्य की आवश्यकता होती है जो वैज्ञानिक हो और सन्मार्ग प्रेरक हो। जिस साहित्य से हमारी सुरुचि नहीं जगती, आध्यात्मिक और मानसिक तृप्ति नहीं मिलती, उसे साहित्य कहने में संकोच होता है। जो साहित्य व्यक्ति और समाज में गति और शक्ति न पैदा कर सके, सौंदर्य, प्रेम समुन्नत न कर सके, वह साहित्य नहीं, प्रवंचना है। हमारा तात्पर्य उस साहित्य से है जो सच्चा संकल्प और कठिनाइयों पर विजय पाने की सच्ची दृढ़ता उत्पन्न करे। सच्चा साहित्य उसे कहते हैं जिसके पढ़ने से पाठक का अंतःकरण फूल की तरह सुविकसित हो जाए और उसके हृदय मन में आध्यात्मिक सुवास छा जाए। पतनकारी साहित्य से व्यक्ति और राष्ट्र की शक्ति नष्ट होती है। आज इस बात के प्रमाण चारों तरफ़ फैले दिखाई दे रहे हैं। विलासिता, कामुकता और अनाचार फैलाने वाले साहित्य की जो बाढ़ आई हुई है, उसे सामाजिक सामर्थ्यों का कितना विनाश हो रहा है, यह किसी से छिपा नहीं है। लोगों का चरित्र इतनी तेज़ी से गिरता जा रहा है कि विचारवान लोगों के हृदय इस आशंका से कांपने लगे हैं कि कहीं सामाजिक विद्रोह की ज्वाला न भड़क उठे। अश्लील साहित्य भी बहुत कुछ इसके लिए जिम्मेदार है। ऐसे साहित्य से जितना ही बच सकें, उतना ही अपना परम सौभाग्य समझना चाहिए। सत साहित्य से सद्विचार ग्रहण करते रहने की परंपरा चल पड़े तो मानसिक उत्थान होता रहेगा और दुगुणों से बचते रहेंगे। आज के युग में जबकि संतजनों और सहृदय पुरुषों का नितांत अभाव है, प्रेरणाप्रद विचार प्राप्त करने के लिए साहित्य का ही आश्रय लेना पड़ेगा। किंतु यह ध्यान बना रहे कि साहित्य वही उपयोगी हो सकता है जो हमें ऊँचा उठा सके, हमारे अंतःकरण में प्रकाश उत्पन्न कर सके। जहाँ कोई अन्य साधन ना हो, वहाँ नियमित रूप से सदग्रंथों, आत्मनिर्माण करने वाली पुस्तकों का स्वाध्याय करते रहना चाहिए। इससे भी मन बुरे विचारों से बचा रहता है और सद्भावनाएँ उत्पन्न होती हैं। साहित्य की आवश्यकता पर प्रकाश डालते हुए विद्वान सिसरो ने लिखा है, साहित्य का अध्ययन युवकों का पालन पोषण करता है, वृद्धों का मनोरंजन करता है, उन्नति का द्वार खुलता है, विपत्ति में धैर्य बंधाता है, घर में प्रमुदित रखना और बाहर विनीत रखना साहित्य का ही काम है।
उस सारे वांग्मय को ऐसे साहित्य की श्रेणी में ले लेते हैं जिससे अर्थबोध के साथ भावनाओं का परिष्कार भी होता हो और प्रत्येक तथ्य की समीक्षात्मक व्याख्या भी होती हो। केवल गूढ़ शब्दों को रट लेना मात्र पर्याप्त नहीं है। पढ़ना और उसे समझना, समझकर उसके सत्य असत्य पर विचार करना तथा जीवन शोधक व्यावहारिकता का अनुसरण करना, इतना कर सकें तो यह समझें कि साहित्य की आवश्यकता को हमने समझ लिया है। रामायण पढ़ने का लाभ तब है जब हम भी राम, भरत या लक्ष्मण के सदृश बनने का प्रयत्न करें। और रामायण का महत्व इसलिए है कि उससे आंतरिक मलिनताओं पर द्वंद्व उत्पन्न होता है और सदाचार की प्रेरणा मिलती है। इस तरह का तालमेल यदि बन सके तो विचार दृष्टि से शक्तिशाली बनने में कोई कठिनाई न रहेगी। बुरे संयोग से बचने के लिए और अपनी महानता जगाने के लिए हमें भी विचारवान बनना है। इसके लिए दूसरे साधनों की उतनी आवश्यकता नहीं है जितने की ज्ञान साधना की ज़रूरत है। इस ज़रूरत को पूरा करना है तो साहित्य की शरण लेनी ही पड़ेगी। ऐसा साहित्य खोजना पड़ेगा जिससे ज्ञान संवर्धन हो और आत्मा का परिष्कार हो। साहित्य हमारी शक्ति का उद्रेक है। हमें साहित्य के द्वारा अपनी प्रतिभा जगाने का कार्य अविलंब शुरू कर देना चाहिए।